कुछ दिन पहले सल्मान की इंडस्ट्री में काफी तारीफ हुई थी जब ट्यूब लाइट के खराब कलेक्शन के बाद उन्होंने डिस्टिब्यूटर्स को पैसा लोटा दिया और सारा नुकसान अपने सिर ले लिया था फिर शारुक खान की फिल्म जब हैरी मेट सेजल के फ्लॉप होने के बाद डिस्टिब्यूटर्स ने इस अक्टर से भी पैसा रिफरंड करने की रिक्वेस्ट की लेकिन अभी तक शारुक के मनी रिटर्न करने की कोई ख़वर नहीं आई है लेकिन इसी बीच एक बड़े सूपरस्टार ने सलमान के इस फैसले को गलत बताया है और वो है आजे देवगन जिने लगता है कि डिस्टिब्यूटर्स को पैसा वापस करना खलत है इस बाचाहो आक्टर ने कहा इनसानियत के नाते अगर आप पैसा वापस मागे तो ठीक है लेकिन टेक्निकली नहीं किस फिल्म के फ्लॉप होने पर एक सूपरस्टार को जिम्यदार ठहराना सही बात नहीं जब सल्मान खान की फिल्म में 100 करूर का बिस्नस कर जाती है तब इन में से क्या कोई ये कहता है कि हमने जादा कमा लिया है इसलिए हम थोड़ा पैसा वापस कर रहे हैं बिस्निस तो बिस्निस होता है, इसे सही तरीके से करना चाहिए। परी देखते हैं सलमान खान को अजे के स्टेटमेंट पर क्या कहना है।